नमस्कार दोस्तों, अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। तो हमें ऐसा काम नहीं करना है। हमें समय रहते भीषण गर्मी पड़ने से पहले फटाफट से अभी इन कटिंगों को लगाना बहुत ही ज़रूरी हो गया। कुछ पौधों को सेव करने के लिए और कुछ पौधों को फ्री में अपने गार्डन में मल्टीप्लाई करने के लिए हमें इनको कटिंग से लगाना अभी बहुत ही ज़रूरी हो गया। तो इन कटिंग को लगाने के लिए परफेक्ट सॉइल हमें भुरभुरी बनानी है, साथ ही इन कटिंग की हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट मिले तो उसके लिए या तो आप रूटिंग हार्मोन ले ले या फंगीसाइड ले ले या एलोवेरा जेल ले। मैंने यहाँ पे ली है फंगीसाइड, जो कि आप कोई भी कंपनी के ले सकते हैं। अब चलिए देखते हैं मिट्टी बनाने के लिए कौन सी रेशियो हमें लेनी है। तो थर्टी परसेंट हमें गार्डन सॉइल लेना, thirty percent river sand, twenty percent compost लेंगे हम लोग और देंगे। गर्मियों के दिनों में थोड़ी मिट्टी में मॉइस्चर बनी रहनी चाहिए जिससे कि हमारा कटिंग सूखे नहीं, तो ट्वेंटी परसेंट कोकोपीट का भी हम लोग मिलाएंगे। तो चलिए अब हम लोग कटिंग लगाते हैं। सबसे पहले अभी बहुत ज़रूरी हो गया हम लोगों को बोगन बेल की कटिंग लगाना, क्योंकि ये परफेक्ट टाइम है मानसून, या फिर आप इस समय आप लोग कटिंग लगाएंगे बोगन बेल का तो हंड्रेड परसेंट आपको सक्सेस मिलेगा दोस्तों। तो आपको पेंसिल नुमा कटिंग लेनी है, साथ ही हमें जो पतली कटिंग मिलेगी उनको भी हमें फेंकना नहीं है। मोटी कटिंग की सक्सेस रेट अच्छी मिलती है क्योंकि उसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है। तो कटिंग को हम लोग डुबा लेंगे फंगीसाइड में या एलोवेरा जेल, जो भी आपको कुछ भी यूज़ जरूर करें। और अच्छे से हमें एक नोट दो नोट जो भी नोट हो उनको मिट्टी के नीचे देकर अच्छे से प्रेस करना। अब इन पतली पतली कटिंगों को भी मैं लगा लूँगी। तो चलिए, एक कटिंग मैंने तीन महीने पहले लगाई थी, तो आपको इसकी रिज़ल्ट दिखाती हूँ। पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो रही है, हालांकि इसमें रूट बहुत ही टाइम लगता है बनने में। तो तीन महीने में चलिए देखते हैं कि कितनी इसमें जड़ें बनी हैं। देखिए इस तरह से इतनी जड़ें बनी हैं, तो इससे आप लोग अंदाज़ लगा सकते हैं कि अभी इनकी कटिंग को लगाने का कितना सही समय है। नेक्स्ट दोस्तों, सदाबहार विंका के भी कटिंग से आप लोग ग्रो कर सकते हैं। इसे पेरी विंकल भी कहते हैं, बहुत सारा इसका नाम है, नैन तारा भी नाम है। बहुत ही खूबसूरत और हार्डी पौधा होता है। तो इसकी टिप से हमें पतली पतली सी कटिंग ही मिलेगी। तो ऐसे ही कटिंग को हम लोगों को लेना है। थोड़ा 45 डिग्री एंगल पे सभी कटिंग को हम लोग काटते हैं तो उससे फंगस कम लगने का चांस होता है। तो 45 डिग्री एंगल पर आप किसी भी कटिंग को कट मार्क दीजिएगा और नोड एरिया होने से उसमें रूटिंग बहुत ही आसानी से होती है। तो अब मैं इसमें रूटिंग हार्मोन के रूप में एलोवेरा जेल को डिप कर रही हूँ और इससे क्या होगा कि कटिंग में जल्दी से फंगस नहीं लगेगा और रूटिंग जल्दी होगी। तो किसी टूल की मदद से हमें इसे होल बनाना है, उसके बाद ही कटिंग को हमें इसमें घुसाना है, क्योंकि ये सॉफ्ट वुड कटिंग होती है। डायरेक्ट हम लोग सॉइल में कटिंग से ही घुसेड़ देंगे तो कटिंग टूटने के डर होंगे, इसीलिए पहले किसी चीज़ से छेद बनाइएगा और अच्छे से हमें दबाना है, क्योंकि कटिंग को हिलना नहीं है, डुलना नहीं। अगर ये हिल जाएगा तो फिर कटिंग कभी भी नहीं लगेगा। नेक्स्ट दोस्तों, गर्मियों में सबका मनपसंद, इसे मोस रोज या दस बजिया फूल कहते हैं या पोर्टुलाका भी कहते हैं।
कुछ लोग पॉर्चुल का भी कहते हैं। तो इसकी कटिंग लगाना बेहद ही आसान होता है, बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होता है, मोस्ट फेवरेट प्लांट होता है हर गार्डनर का ये। तो चलिए इसकी कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। तो जो आपके डॉर्मेंसी में पड़े होंगे ना, आप उसी पॉट को उठाइए और इसकी छोटी छोटी कटिंग आप मिट्टी में फेंक भी देंगे ना तो, तो भी ये ग्रो हो जाएगा। बस इसकी छोटी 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 एक एक इंच की कटिंग आपको लेना, मिट्टी में घुसेड़ते जाना, जैसे भी आप डालेंगे, सीधी करके, खड़ी करके, लेटा के, तिरछी करके, इसकी कटिंग को तीन दिन में रूट आना ही आना है दोस्तों। कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं, बस कटिंग लगाने के बाद उसको अच्छे से पानी दे दीजिए और छायादार जगह में रख दीजिए। देखिए लगभग एक हफ्ते के बाद की आपको अपडेट दिखा रही हूँ, कितने अच्छे से इसमें जड़ें बन गई हैं और पौधों में देखिए पत्तियाँ भी नई नई निकल गई, कितनी हरियाली दिख रही है जड़ों के साथ साथ। तो ऐसा बहुत ही आसान है इसे लगाना। नेक्स्ट ये मैक्सिकन हेदर का प्लांट देख रहे हैं, ये एक मॉइस्चर लविंग प्लांट होता है, इसे हेज के रूप में लगाया जाता है। इसके टहनी टहनी से बहुत ही खूबसूरत पिंकिश टाइप के फ्लावर बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो इसकी कटिंग के रूप में हमें पतली पतली डंडियाँ ही मिलेंगी। तो इसको आपको इस तरह से दबाना है मिट्टी में, और मिट्टी में इस तरह से देखिए पतली ब्रांचेस हैं तो इसको हम लोगों को दे देना, इसकी इसी तरह की कटिंग लगती है। तो ये मौसम इसका ग्रो करने के लिए बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट दोस्तों ये बेलदार पौधा देख रहे हैं, अलमंडा वाइन की प्लांट है, इसे भी मैंने कटिंग के थ्रू ही लगाई थी। तो इसकी कटिंग भी अभी आप बहुत ही परफेक्ट लगा सकते हैं। तो चलिए एक कटिंग इसकी हम लोग लेते हैं। इसकी कटिंग हम लोगों को पतली ही मिलेगी, मोटी कटिंग इसकी नहीं मिलेगी। तो जो एक्स्ट्रा ब्रांचेस बेल वाले पौधे में लटकी हुई होगी तो वहीं से हम लोगों को कटिंग मिलेगी। तो ये देखिए मैं भी एक कटिंग ले ले रही हूँ। तो हल्की सी सेमी हार्डवुड कटिंग हम लोगों को लेना है, ग्रीन ग्रीन सा नहीं लेना है। देखिए इस तरह की जो थोड़ी हल्की ग्रीन और हल्की ब्राउन रहे तो ऐसे टिप वाली कटिंग को हमें लेना है। दो तीन इंच की कटिंग लेंगे और मिट्टी में हम लोग दबा देंगे। नेक्स्ट दोस्तों ये फ्लेम वाइन देख रहे हैं, बेहद ही खूबसूरत ये पौधा होता है। तो इसकी कटिंग कई बार मैंने ब्राउन वाली लगाने की कोशिश की तो वो मैं सक्सेस नहीं हुई। तो मेरा कौन सा कटिंग सक्सेस हुआ, तो ऐसी कटिंग जो ग्रीन वाली हो, एकदम न्यू ब्रांच, थोड़ी हार्ड, लेकिन इसको जब आप तोड़ेंगे ना ये काफ़ी सख्त होती है, आसानी से टूटता नहीं है। तो आप देख ही सकते हैं कि ये जो ग्रीन वाले पार्ट है वही मेरा कटिंग इसका सक्सेस हुआ। तो मैंने देखिए इस तरह से, तो आप ग्रीन वाले ही पार्ट लेंगे तभी आपको देखिए इतने अच्छे से रूटिंग होगी। जैसे मैंने दो कटिंग लगाई, दोनों में ही सक्सेस मिल गई मुझे। जब भी मैंने ब्राउन लगाई मुझे सक्सेस नहीं मिला। तो ये मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों को बता रही हूँ। देखिए इसी तरह की ग्रीन पार्ट का ही कटिंग इसमें सक्सेस मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों ये अलमांडा है, अलमांडा सेमी वाइन वाला पौधा आप इसे बोल सकते हैं। तो इसकी भी कटिंग इस समय आप लोग लगा लें। तो इसकी जो कटिंग आप लोगों को लेनी है, ये काफ़ी खूबसूरत और हार्डी पौधा होता है। तो देखिए एक कटिंग हम लोग इस तरह से ले लेते हैं। तो आपकी टिप की, बीच की जैसे भी कटिंग मिले, कोई सी भी कटिंग ये लग जाती है, बेहद ही आसानी से ही कटिंग से लगता है। ये मेरे गार्डन में जितने भी अलमांडा के पौधा है सभी मैंने कटिंग से ही ग्रो किए, कभी भी आलामांडा की पौधा तो मैंने कभी नहीं खरीदी। तो इस तरह से इसकी कटिंग लग गई और कटिंग को हमें इस तरह से झुंड बना कर रखना है। जब हम लोग ढेर सारे कटिंग एक साथ लगाते हैं ना तो उसमें एक भी कटिंग फेल नहीं होती है। नेक्स्ट दोस्तों जेरेनियम को भी सेव हम लोग इस समय कर सकते हैं। इसकी कटिंग लगाकर एक तो मल्टीप्लाई करेंगे और मानसून में बचा लेंगे तो ये पौधा हमारे साथ अगले विंटर तक भी रहेगा। तो इसकी आप कैसे हम लोगों को इसको बचा के रखना है, इसकी छोटी छोटी जो नीचे से ब्रांचेस फेंके हुए होते हैं उनकी ही कटिंग हम लोगों को लेनी है, नीचे से पत्तियों को खाली करना है। तो ये कटिंग जब मैं लगाऊंगी ना और जब इसमें रूटिंग होगी तो ये सेव हो जाता है, क्योंकि इसकी इम्यूनिटी बहुत ही अच्छी होती है। तो इस तरह से कटिंग लगा लगा कर इसे हम लोग सेव करेंगे। नेक्स्ट पारिजात बेहद ही शुभ पौधा, काफ़ी खूबसूरत और खुशबूदार पौधा होता है। इसकी बहुत ही ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू भी है। इसकी पत्तियाँ, फूल सभी बहुत ही मेडिसिनल गुणों से भरपूर होती है। साथ ही ये खुशबू और सूप पौधा भी होता है। तो चलिए एक इसकी हम लोग कटिंग लेते हैं, ना ज़्यादा ग्रीन ना ज़्यादा ब्राउन, सेमी हार्डवुड कटिंग हम लोगों को लेना है। तीन इंच की कटिंग ले सकते हैं और उसे 45 डिग्री एंगल पे तिरछी कट देना है। एलोवेरा जेल में हमें डुबा देना है और दो से तीन नोट मिट्टी के नीचे हमें धंसाना है, डिस्पोजेबल या किसी भी कंटेनर में इस तरह से, और फिर उसको अच्छे से हम लोगों को दबा देना। तो इस तरह से इसकी कटिंग लग जाती है। नेक्स्ट दोस्तों ये वाइट वेनेस्टा का पौधा देख रहे हैं, इसका एक पिंक कलर का भी आता है, एक बेलदार, बहुत ही हार्ड, एक खूबसूरत और रेयर वैरायटी का पौधा होता है। अगर आपको नर्सरी में मिले या कहीं से इसकी छोटी सी कटिंग मिले तो उसको लगाना मत भूलिएगा। ये भर भर कर फूल देता है। स्प्रिंग के बाद इसमें बहुत ही बेहतरीन ज़बरदस्त ग्रोथ पकड़ी है। एक ट्रेलिस भर मुझे देने की इसको ज़रूरत है, फिर ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो इसकी एक टिप से साइड से ब्रांच निकली हुई थी, उसकी टिप की मैं छोटी सी दो इंच की ढाई इंच की कटिंग ली हूँ। तो इसको भी ऐसे नीचे की पत्तियों को हमें हटा देना है और कटिंग से इस तरह से हम लोग लगा सकते हैं और ढेर सारा पौधा अपने गार्डन में रेडी कर सकते हैं। तो एलोवेरा जेल में डिप करने के बाद इसमें फंगस लगने का प्रॉब्लम नहीं होगा और एक वेल ड्रेन भुरभुरी सॉइल में दो नोट कम से कम मिट्टी के नीचे चली जानी चाहिए। इसमें आपको नोड एरिया का ध्यान रखना है इस तरह से, और लगाने के बाद अच्छे से दबाना है जिससे कि कटिंग हिले नहीं। तो इस बात का हम लोग ध्यान रखेंगे, कटिंग लगने के बाद हिलनी डुलनी नहीं चाहिए, तो वो कटिंग ज़रूर सक्सेस होता है। नेक्स्ट दोस्तों ये ओलिएंडर यानी कि ये कनेर का पौधा है। तो ये कनेर बहुत ही खूबसूरत होता है, इसमें खुशबू भी आती है भीनी भीनी, और तो इसको कटिंग से बहुत ही ईज़िली हमें ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये लग जाता है। तो इसको इस तरह से आपकी टिप की बीच की जैसे भी कटिंग मिले तो ऐसी कोई बात नहीं है कि कोई सी कटिंग नहीं लगेगी, हमें ट्राई सब कुछ करना चाहिए। तो इस तरह से फंगिसाइड में या एलोवेरा जेल में हमें डुबा लेना है, डिप कर लेना है, जिससे फंगस वगैरह नहीं लगेगा। और किसी टूल की मदद से इसे छेद करना है। और इसको मैंने एक छोटे से पॉट में इसकी कटिंग लगाने की सोची। देखिए कितना क्यूट पॉट है ना। तो बस इसमें जहाँ मैंने होल बनाई थी वहाँ एक एक करके सारे कटिंग को हमें मिट्टी के नीचे दो से तीन नोट धंसा देना है। तो तीन से चार इंच की इसकी कटिंग हम लोग ले सकते हैं और अच्छे से हमें दबाना है जिससे कि कटिंग हिले नहीं। तो हम लोग बहुत सारे खूब सारे कटिंग लगाएंगे, चार पांच कटिंग लगाएंगे तो हमारा दो से तीन कटिंग सक्सेस होता है। तो कई बार कुछ कटिंग में रूट जल्दी आते हैं, कुछ में देर से आते हैं। तो देखिए ये मैंने कुछ दिनों पहले लगाई थी तो तकरीबन दो महीने पहले की ये कटिंग लग रही है मुझे। तो बहुत ही सुंदर से देखिए अब इसमें ग्रोथ भी शुरू हो गया है ज़बरदस्त। अब बड़े पॉट में जाने भर की देरी है, फिर इसमें ब्लूमिंग भी स्टार्ट हो जाएगा। देखिए कितने शानदार इसमें जड़ें बनी हैं और अपने ही गार्डन से पौधे की कटिंग लगाकर मल्टीप्लाई करना बहुत ही समझदारी भरी बातें होती है। तो नेक्स्ट ये रंजाई देख रहे हैं आप लोग, रंजाई यानी कि क्लेमेटिस वाइन, ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही खुशबूदार पौधा होता है। तो इसकी कटिंग देखिए इस तरह से हमें छोटी सी दो ढाई इंच की कटिंग पतली सी ही मिलेगी। तो इस तरह से एलोवेरा जेल में डीप करने या फिर फंगिसाइड और दो नोट मिट्टी के नीचे देकर अच्छे से दबाना है, प्रेस करना है जिससे कटिंग हिले नहीं। और अभी हम लोगों को कटिंग को कुछ दिन छायादार जगह में रखना है। नेक्स्ट ये जो देख रहे हैं आप लोग, ये जटरोपा का प्लांट है। ये भी बहुत ही खूबसूरत, साल भर इसमें ब्लूमिंग देता है। ये एक मेडिसिनल प्लांट है, इसकी कटिंग भी काफ़ी आसानी से लग जाती है। तो टिप्स है हम लोगों को दो इंच की कटिंग ले लेनी है, पत्तियों पर नीचे की पत्तियों को हटाना है, फंगिसाइड में डिप करें या एलोवेरा जेल में। उसके बाद इसकी दो नोट या तीन नोट आप मिट्टी के नीचे धंसा दीजिए और अच्छे से दबा दीजिए। तो इस तरह से इसकी कटिंग काफ़ी आसानी से लग जाती है। एक कटिंग मैंने कुछ दिनों पहले लगाई थी, तो देखिए इसमें मैं दो कटिंग लगाई थी एक डिस्पोजेबल में, तो उसमें बहुत ही शानदार जड़ें बनकर आई हैं। लगभग दो महीने की अपडेट मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से अभी आप लगाएंगे तो पंद्रह दिन में इसमें जड़ें बनना शुरू हो जाएंगी और रीपॉट आप दो महीने के बाद करिएगा, मतलब दो महीने में जड़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी से डेवलप हो जाती है। इसको पॉट दे देने मात्र से ये बहुत ही अच्छा से ग्रोथ होगा। देखिए कितने अच्छे जड़ें बनी हैं। नेक्स्ट ये आप कैलेंचो यानी कि ये वेरीगेटेड कैलेंचो देख रहे हैं, इसको सेव करने के लिए हमें इसकी कटिंग को अभी लगा लेना है, वरना मानसून आने से पहले ये ख़राब हो जाएगा। तो मदर प्लांट ख़राब होने के कारण ये पौधा बच नहीं पाता है। तो आप छोटे छोटे कटिंग लेकर अभी इसको ग्रो कर लेंगे तो ये पौधा बहुत ही आसानी से जड़ें बनाकर सर्वाइव कर लेगा। तो नीचे से इन पत्तियों को हटाना है और ये पत्तियाँ भी वेस्ट नहीं होंगी, इन पत्तियों को भी हम लोग ग्रो करेंगे क्योंकि कैलेंचो एक पत्ती से भी ग्रो हो जाती है। तो इस तरह से देखिए हमें छोटे छोटे डेढ़ से दो इंच की कटिंग हम लोग लेंगे और फंगी साइड में डिप करेंगे और फिर इसको हम लोग मिट्टी के नीचे एक एक से दो नोड मिट्टी में जितनी नोड निकल कर आएगी तो एक नोड देने से भी इसमें जड़ें बन जाती हैं। और इन पत्तियों को भी हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे और अच्छे से देखिए कटिंग दबा देना है हमें ताकि ये हिले डुले नहीं। इस तरह से अच्छे से मैं प्रेस कर दे रही हूँ, आपने भी इसी तरह प्रेस करना है। और अब इन पत्तियों को भी मैं इसको देखिए इस तरह से हमें रखते जाना है मिट्टी के नीचे और दबा देना है और बार बार निकालना नहीं है, हमें चेक नहीं करना है। सारी कटिंगों को हमें एक साथ रखना है झुंड बनाकर। नेक्स्ट दोस्तों ये फर्स्ट लव का पौधा आप लोग देख रहे हैं, ये भी काफ़ी खूबसूरत पौधा होता है। तो इसकी भी कटिंग आप लोग इस समय लगा सकते हैं। इसकी कटिंग फटाफट से हम लोगों को नीचे नीचे से जो साइडों से जो छोटी छोटी ब्रांचेस निकली हुई होती है वहीं से हम लोग इसकी कटिंग को लेंगे।
तो छोटी छोटी सी मैंने तीन कटिंग ली है, दो से तीन कटिंग आप लोग चार पाँच कटिंग जितनी हो सके मिल सके उतनी लेना है। और नीचे की पत्तियों को हमें हटाना है, जहाँ पत्तियाँ रहती हैं वही नोड एरिया होता है, वहीं से रूटिंग होती है। तो इस तरह के छोटे छोटे डेढ़ इंच दो इंच की हम लोग कटिंग इसकी लगाएंगे तो काफ़ी जल्दी इसमें रूटिंग बनेगी। अपडेट जल्द आप लोगों के साथ मैं इसकी शेयर करूँगी। और इस तरह से हमें इसको मिट्टी के नीचे दबाना है और मिट्टी में हम लोग बहुत ही धीमा से वाटरिंग करेंगे जिससे कटिंग हिले नहीं। आराम से स्प्रेयर से करेंगे या किसी चलनी के ऊपर पानी डालेंगे तो उस तरह से कटिंग में आराम से धीरे से वाटरिंग होगी। तो ये देख रहे हैं जो आप लोग, ये टिकोमा का प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत इसमें ब्लूम देखने को मिलता है। इसे रेड टिकोमा कहते हैं। तो इसकी टिप की हम लोग दो या तीन इंच की कटिंग लेंगे तो काफ़ी आसानी से लगेगा। तीन तीन इंच की कटिंग इसकी हम लोग लेंगे तो जल्दी लगेगा, ज़्यादा बड़ी कटिंग हम लोगों को इसकी नहीं लेनी है। तो पतली मोटी जैसी भी कटिंग मिल जाए आप लगा लें। मैं ऐसा कोई hard and fast rule follow नहीं करती हूँ कि पेंसिल नुमा ही कटिंग लगेगी या पतली कटिंग लगेगी। मैं यही चाहती हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग लगाएं और बहुत ज़्यादा पौधे मल्टीप्लाई करें। तो उस स्थिति में हमें सभी कटिंगों को जैसी भी मोटाई मिले तो उसे हमें लगाना है। तो इस तरह से मैं देखिए फंगिसाइड में सारे कटिंगों को डुबा ले रही हूँ और इस तरह से सभी को एक एक करके लगा दे रही हूँ। और कटिंग लगाने के बाद उसे मिट्टी में ज़रूर दबाना है। और एक बात याद रखिएगा दोस्तों, सभी कटिंग को चाहे मोटी रहे पतली रहे, आपने तिरछी कट ही देनी है और 45 डिग्री एंगल पे ही तिरछी कट देनी है, जिससे कि कटिंग के सरफेस एरिया बढ़ती है तो उसके सक्सेस रेट काफ़ी ज़्यादा मिलता है। तो इस तरह वन बाई वन सभी कटिंग लग गई है दोस्तों। तो ये बहुत ही सुंदर से मैंने कई बार टिकोमा की कटिंग लगाई है और काफ़ी ज़्यादा सक्सेस भी मिली है मुझे। ये भी बहुत ही आसानी से लगता है, लगभग पंद्रह दिन में रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन आपको महीने बार भर के बाद ही आपने चेक करना है कि उनमें जड़ें बनी कि नहीं बनी। पौधा एक्टिव रहा, अगर पत्तियां अच्छी रही तो आप समझ जाइए कि आपका पौधा एक्टिव है, उसमें ग्रोथ होने की संभावना है। तो देखिए दोस्तों, कुछ कटिंग मैंने इस पॉट में डाली थी, देखिए कितना सुंदर से इसका ग्रोथ चल रहा है। देखिए बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ चल रहा है, तो आपको पौधा देखकर ही समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट दोस्तों, इस समय आप लोग कॉस्मोस के भी पौधे की कटिंग लगा सकते हैं। तो देखिए एक पॉट में मैंने कई सारे कटिंग लगा दिए हैं। तो इस तरह से मैं एक निकाल कर आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना ही अच्छा से ये कटिंग लग गया है दोस्तों। नेक्स्ट आप लोग इस समय सेव करने के लिए बेगोनिया की कटिंग लगा लें, जिससे कि मदर पौधा अगर ख़राब भी हो जाए तो उसका बेबी प्लांट बचा रहे। तो कुछ दिनों पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। लगभग देखो दोस्तों, इतनी अच्छी से जो ये रूटिंग बनती है, ये लगभग पंद्रह दिन का रिजल्ट है। तो इस समय आप लोग इसकी जो साइड से नीचे से इसकी कटिंग को निकालोगे तो इस तरह से देखिए, और फिर उसको लगाने से इस तरह से बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट मिला मुझे। तो आप भी इसको लगा लें ताकि आने वाले दिनों में ये आप इसे सेव कर सकें। आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा और हेल्पफुल रहा होगा। तो फटाफट से आप लोग मार्च के महीने में इन परमानेंट पौधों की कटिंग लगा लें जो आने वाले सीज़न में आपके गार्डन को बहुत ही ब्यूटीफुल बनाएगा। इसी के साथ विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।